हेलो फ्रेंड, नमस्कार। तो चलिए आज बनाते हैं sujikahalwa। आप लोगों ने sujikahalwa नवरात्रि के पूजा पाठ में या प्रसाद के रूप में sujikahalwa ज़रूर खाया होगा। जब भी किसी के यहाँ कुछ पूजा पाठ होती है तो sujikahalwa बहुत ही आसान होता है बनाना और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है इसको खाने में। तो चलिए शुरू करते हैं sujikahalwa बनाना। तो sujikahalwa बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी सूजी, उसी स्वाद अनुसार मैंने लिया है चीनी, देसी घी, कुछ ड्राई फ्रूट्स का मैंने इस्तेमाल किया है जैसे किशमिश, छोटी इलायची, अखरोट और बादाम। आप कोई भी ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। तो चलिए सबसे पहले मैं घी का मेरा डिब्बा ये नया है, इसको मैं खोल लेता हूँ और चूल्हे पे, गैस पे आप चाहें जो भी है उसमें मैं कढ़ाई रखूँगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगा देसी घी। यदि आपके पास घर का बना हुआ घी है तो इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्का सा घी जब हमारा गर्म हो जाता है तो मैं इसमें सूजी ऐड कर दूँगा। आपको सूजी ताज़ी लानी है क्योंकि सूजी ज़्यादा देर रखने से बरसात में इसमें कीड़े पड़ जाते हैं, जिसे सूंडी कहते हैं। तो इसको ध्यान रखना है, आज को फ्रेश सूजी का इस्तेमाल करना है आपको। तो यहाँ मैं धीमी आंच में सूजी को भून लेता हूँ। जब हमारी सूजी हल्की सी लाइट ब्राउन हो जाएगी तो उसके बाद हम इसमें ड्राई फ्रूट्स और पानी जो भी सब बाद में ऐड करेंगे। तो इसको भूनने में कम से कम पाँच से आठ मिनट लग जाएगा। फर्स्ट में आपको हाई फ्लेम करना है जिससे आपका कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए, फिर आपको धीमी आंच में इसको भूनते रहना है। ये देखिए हमारा सूजी जो है हल्का सा कलर चेंज करना शुरू कर दिया है। जब हमारी सूजी अच्छे से ब्राउन हो जाएगी तो उसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें चीनी। तो हमारी सूजी भुन चुकी थी तो यहाँ मैंने स्वाद अनुसार चीनी ऐड कर दी है। चीनी ऐड करने के बाद में अब मैं इसमें ऐड करूँगा पानी। तो आपको ध्यान रखना है जब भी पानी ऐड करते हैं तो सूजी का तीन गुना आपको पानी डालना है। तो यहाँ हमारी एक कटोरी सूजी थी तो यहाँ मैंने नाप के पहले से रखा हुआ था, तो तीन कटोरी मैंने पानी ऐड कर दिया है। जब हमारा अच्छे से बॉयल होना शुरू हो जाएगा तो इसमें मैं छोटी इलायची जो है उसको हल्का सा क्रश कर लेता हूँ। जो इसे छिलके हैं मैं उनको अलग कर लूँगा और जो दाने हैं उनको हल्का सा क्रश कर दूँगा।
यहाँ मैंने इलायची के दाने को क्रश कर दिया है और जो बादाम थे उनको मैंने हल्का हल्का चॉप कर लिया है। अब मैं इसमें हलवे में ऐड करूँगा ड्राई फ्रूट्स, इलायची, सबको मैं इसमें ऐड कर दूँगा। ऐड करने के बाद में ये हमारा हलवा पक पक चुका है, तो तैयार हो चुका है। अब मैं इसको एक अपने प्लेट में निकाल लूँगा। हल्का सा गीला रखना है हलवे को, तो ज़्यादा आप सूखा कर रहे हैं तो और ये ड्राई हो जाएगा। हल्का सा गीला रखने से जब ये ठंडा होगा तो ये टाइट हो जाएगा आपका, सूखा सूखा लगेगा आपको खाने में। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेता हूँ। ये देखिए हमारा sujikahalwa बन के तैयार हो चुका है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। सो फ्रेंड, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करते रहिए और बेल आइकन घंटी जरूर दबाइए, जिससे आपको नए-नए नोटिफिकेशन मिलते रहें। आप इसको कभी भी खा सकते हैं, स्वीट के तौर पे या ब्रेकफास्ट में या इवनिंग टाइम में चार पाँच बजे बच्चों को भूख लगती है, उस समय इसको आप बना के खा सकते हैं। और इसको बनाना बहुत ही आसान है, कोई भी बना सकता है इसको। It's very simple to making it and very tasty delicious dessert आप कह सकते हैं Indian dessert. So friend, thank you for watching, enjoy सूजी।